नमस्कार साथियों, आपने एक से एक महान daniyo ki kahani सुनी होगी, लेकिन आज हम जिस दानी का प्रसंग सुनने वाले हैं शायद ही आपने वो प्रसंग सुना होगा, और वो है कवि रहीम। कवि रहीम तुलसीदास जी के समकालीन और अकबर के नवरत्नों में से एक थे। वे बड़े दानशील थे और उनके दान का एक अपना ही अनोखा अंदाज था कि जब वो दान करते थे तो अपनी आँखों को नीचे रखते थे और कभी भी लोगों से आंखें नहीं मिलाते थे। उनकी ये बात चारों तरफ प्रसिद्ध थी। एक बार गोस्वामी तुलसीदास जी ने रहीम को पत्र लिखकर उनसे पूछा, ऐसी deni den जू कित सीखे हो सैन, ऐसी deni den जू कित सीखे हो सैन, ज्यों ज्यों कर ऊंचे करो त्यों त्यों नीचे नैन। अर्थात तुलसीदास जी ने पूछा कि मेरे मित्र, तुम ऐसे दान क्यों करते हो? तुमने ये कहाँ से सीखा है कि जैसे जैसे तुम अपने हाथ दान के लिए ऊपर उठाते हो वैसे वैसे अपनी आंखों को नीचे कर लेते हो। रहीम जी ने उत्तर में जो लिखा वो नम्रता और बुद्धिमत्ता से परिपूर्ण था। Then हार कोई और है, देवत है दिन रैन, then हार कोई और है, देवत है दिन रैन, log bharam hum pe करें याते नीचे नैन। अर्थात रहीम जी ने तुलसीदास जी से कहा कि देने वाला तो कोई और है जो हमें दिन रात दे रहा है, लेकिन लोग समझते हैं कि ये मैं दे रहा हूँ, इसलिए मेरी आंखें शर्म से झुक जाती हैं। रहीम जी भी क्या दानी हैं कि दान देते समय या किसी मदद करते समय हमारे मन में अभिमान नहीं बल्कि नम्रता का भाव होना चाहिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सबसे पहले लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।